स्वागत है आप सभी का GTV India News पर। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की तैयारियां जोर शोर से शुरू हो गई है। सभी राजनीतिक दलों ने अपने प्रत्याशियों का ऐलान भी शुरू कर दिया है, लेकिन जो प्रथम चरण में चुनाव होने हैं उनमें प्रदेश की एक हॉट सीट KairanaVidhansabha सीट भी है। KairanaVidhansabha सीट पर भी प्रथम चरण में 10 फरवरी को मतदान होने हैं। बात करें KairanaVidhansabha सीट की तो KairanaVidhansabha सीट पर समाजवादी पार्टी ने अपने वर्तमान विधायक नाहिद हसन पर विश्वास किया है। वहीं जो भारतीय जनता पार्टी ने पूर्व मंत्री पूर्व सांसद Hukam Singh की बेटी Mariganka Singh को एक बार फिर चुनावी मैदान में उतारा है। यह कोई पहला मौका नहीं है जब यह दोनों परिवार आमने सामने चुनाव लड़ रहे हों। इससे पहले उन्नीस सौ इक्यानवे में जब मरहूम मुनव्वर हसन ने अपनी सियासत की शुरुआत की तो Hukam Singh से उन्होंने चु-, उन्हें चुनौती मिली और इस चुनाव में उन्होंने Hukam Singh को मात दी। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में फिर विधानसभा चुनाव हुए। इस विधानसभा चुनाव में भी मुनव्वर हसन ने बाबू Hukam Singh को चुनाव में मात दी। इसके बाद फिर दो हज़ार नौ का लोकसभा चुनाव मरहूम सांसद मुनव्वर हसन के निधन के बाद हुआ। मरहूम सांसद मुनव्वर हसन की पत्नी तबस्सुम हसन को बहुजन समाज पार्टी ने अपना कैराना लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी बनाया। भारतीय जनता पार्टी ने Hukam Singh को प्रत्याशी बनाया। इस चुनाव में भी तबस्सुम हसन ने Hukam Singh को चुनाव में मात दी। इसके बाद बात करें दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव की। चौदह के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर दोनों परिवार आमने सामने आए। इस लोकसभा चुनाव में मुनव्वर हसन के पुत्र नाहिद हसन चुनाव में थे। इसके अलावा Hukam Singh भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनावी मैदान में थे। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की लहर देश भर में थी। नरेंद्र मोदी को देश के प्रधानमंत्री बनाने के लिए जनता उत्सुक थी, तो इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर Hukam Singh बड़े अंतर से चुनाव जीतने में कामयाब हुए थे। इसके बाद दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव के बाद Hukam Singh KairanaVidhansabha क्षेत्र से विधायक थे, तो KairanaVidhansabha क्षेत्र रिक्त हो गई, यह सीट खाली हो गई। यहाँ पर उपचुनाव होने थे और उपचुनाव में नाहिद हसन समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के रूप में KairanaVidhansabha सीट से उपचुनाव लड़े और भारतीय जनता पार्टी ने Hukam Singh के भतीजे अनिल चौहान को प्रत्याशी बनाया। नज़दीकी अंतर से Hukam Singh के भतीजे अनिल चौहान को हराकर नाहिद हसन पहली बार विधानसभा पहुंचे। इसके बाद दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में भी दोनों परिवार आमने सामने थे। बाबू Hukam Singh ने अपनी बेटी मृगांका सिंह को विधानसभा के उपचुनाव में, विधानसभा के आम चुनाव में भारतीय जनता पार्टी से प्रत्याशी बनाया। वहीं समाजवादी पार्टी ने अपने मौजूदा विधायक नाहिद हसन को एक बार फिर विधा-, विधानसभा में टिकट दिया। तो इस चुनाव में भी नाहिद हसन बड़े अंतर से चुनाव जीतने में कामयाब रहे। इसके बाद दो हज़ार अठारह के कैराना लोकसभा उपचुनाव नाहिद हसन, नाहिद हसन की माता तबस्सुम हसन यहाँ से राष्ट्रीय लोकदल के सिंबल पर चुनाव लड़ी, तो भारतीय जनता पार्टी ने जो स्वर्गीय Hukam Singh के निधन के बाद उनकी बेटी मृगांका सिंह को प्रत्याशी बनाया, लेकिन इस चुनाव में भी समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन के उम्मीदवार के रूप में तबस्सुम हसन ने भारतीय जनता पार्टी की मृगांका सिंह को चुनाव में मात दी। इसके बाद 2019 का लोकसभा चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी बदला, प्रदीप चौधरी को अपना प्रत्याशी बनाया था। तो इस बार फिर 2022 के विधानसभा चुनाव है और दोनों ही परिवार एक बार फिर आमने सामने हैं। अधिकतर समय मुनव्वर हसन के परिवार ने बाबू Hukam Singh के परिवार को मात दी और बड़े अंतर से चुनाव जीतने में कामयाब रहे। इस बार देखते हैं 2022 के विधानसभा चुनाव में किस परिवार के हिस्से में जीत आती है और किस परिवार के हिस्से में हार आती है, यह तो 10 मार्च को ही पता चलेगा। आगे भी हम ऐसी ही सीटों के बारे में आपको जानकारी देंगे। इसके लिए अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया चैनल को।